जय हिंद साथियों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे और आप लोग का पढ़ाई जारी होगा। आप लोग को बहुत सारे कमेंट आ रहा था कि अपना आरपीएफ का जर्नी बताइए, आप कहाँ से बिलोंग करते हैं, आप मैट्रिक इंटर कहाँ से किए, ग्रेजुएशन कहाँ से किए, कौन-कौन सा एग्ज़ाम पास किए गवर्नमेंट का, ये सब मैं सभी को तो जवाब नहीं देता हूँ, बहुत सारे लोगों को दुख भी लगेगा, लेकिन आज मैं वीडियो के माध्यम से सभी को इस प्रश्न का जवाब मिल जाएगा। आप लोग कभी इस सवाल को नहीं पूछिएगा, मेरा उम्मीद है। तो चलिए, मैं अपना जो आप लोग का कमेंट था उसी के अकॉर्डिंग मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो आप लोग कुछ जानते होंगे आप लोग में से कि मेरा नाम पप्पू कुमार हुआ। अगर नहीं जानते होंगे तो आप सभी लोग आज जान जाइए, मेरा नाम पप्पू कुमार हुआ। आ, मेरा घर बिहार में पड़ता है, बिहार में गया डिस्ट्रिक्ट। तो गया डिस्ट्रिक्ट क्यों फेमस है आप लोगों को तो खुद ही पता है, क्योंकि भगवान बुद्ध जी का जो प्रतिमा है वहाँ पे अस्सी फीट का, और वहीं पे उनका ज्ञान की प्राप्ति हुआ था निरंजना नदी के तट पे। तो मैं वहीं से बिलोंग करता हूँ, बट मेरा गांव है एक पाई बीघा मार्केट है, वहाँ सारा चीज़ मिल जाता है, कहें तो शिक्षा, खान पान सारा चीज़, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ता है। तो मैं पाई बीघा जो गांव है मैं वहीं से सारा चीज़ क्लियर किया, गांव में ही रह के। आप लोग में से बहुत सारे लोग जानते ही हैं कि मिडिल परिवार का स्थिति क्या होता है। कुछ लोग जो बच्चे होते हैं, जो स्टूडेंट होते हैं, किसी के बहकावा में आकर, दोस्त यार के बहकावा में आकर बोलते हैं कि मैं दिल्ली जाऊंगा, मुंबई जाऊंगा, पटना जाऊंगा, हरियाणा जाऊंगा, मतलब बहुत सारे उनका ख्वाब रहता है कि मैं वहां जाके पढ़ूंगा तब भी जॉब करूंगा। तो ऐसा तो कोई चीज़ हम मैंने देखा नहीं है आज आज तक ले। अगर आपके पास लग्न है, आपको जुनून है कि हाँ मैं कोई चीज़ बनूंगा, यानी कोई भी गवर्नमेंट जॉब करूंगा, तो आपको बड़ा सिटी मैटर नहीं करता है, मैटर करता है आपके सोच के ऊपर, आपको सेल्फ स्टडी के ऊपर कि मैं कितना सेल्फ स्टडी करूंगा। तो मैं खुद मैं RPF में आया हूं और दो एग्ज़ाम और क्लियर किया था, बिहार पुलिस और बिहार फॉरेस्ट गार्ड का। तो मैं घर पे ही रह के तैयारी किया था, मैं कहीं नहीं गया था, गया पटना, दिल्ली, ढाका। तो आप लोग ये दिमाग से हटा दीजिए कि मुझे गया पटना या अपना अपना सिटी का जो अपना अपना राज्य का जो सिटी है वहाँ जहाँ पढ़ा पढ़ाई होता है, ज़्यादातर जाते हैं बच्चे। तो ये दिमाग से हटा दीजिए, अगर मिडिल फैमिली से सभी बिलोंग करते हैं तो पैसा ज़्यादातर होता नहीं है फैमिली के पास में। तो आपको समझना चाहिए कि मैं किस प्रकार तैयारी करूँ। आज के डेट में तो आपको सारा चीज़ ऑनलाइन ही मिल जाएगा यूट्यूब पे, तो यूट्यूब से भी आप थोड़ा बहुत तैयारी कर सकते हैं। ना तो जितने बुक हैं, मैं अभी रखा हूँ बुक, तो इतना बुक आपके पास अगर रहता है तो सेल्फ स्टडी भी कर सकते हैं। थोड़ा बहुत डाउट है तो यूट्यूब पे देख लीजिए। तो आज के डेट में इतना मतलब फैसिलिटी मिल गया है, लेकिन पहले तो इतना था नहीं। आपको या तो कोचिंग कर लीजिए एक गांव में, उसके बाद सेल्फ स्टडी करिए। तो चलिए सबसे पहले मैं बात करता हूँ मैट्रिक और इंटर कहाँ से किया। तो मेरा गांव में ही स्कूल था, वहीं से मैं मैट्रिक टेंथ प्लस टू था स्कूल, तो मैट्रिक इंटर सेम ही स्कूल से किया। और मैट्रिक में मेरा तिरसठ पॉइंट कुछ परसेंटेज था, लगभग चौंसठ परसेंट। और इंटर में भी छियासठ ये पैंसठ परसेंट था। तो दोनों में मैंने फर्स्ट डिवीज़न किया था। और मेरे साथ बहुत सारे जो फ्रेंड्स थे उन्होंने मेरे से बहुत सारे नंबर लाए थे ज़्यादा, बट जो किस्मत में होता है, बिहार बोर्ड का जानते ही हैं। तो बिहार बोर्ड का हाल कितना सही है कितना गलत है वो तो आप लोग जानते ही हैं। तो मैंने बहुत सारा लिखा था, मैंने बहुत पढ़ा था गेस पेपर वगैरह, लेकिन मेरा इच्छा अनुसार इंटर में जो मार्क्स आना चाहिए था वो नहीं आया था। बट मैंने सोचा कि इसको से तो कोई लेना देना है नहीं, मेन फोकस करना है जॉब का जो एग्ज़ाम होता है उसके ऊपर। बहुत सारे बच्चे तो उसी में लटके हुए थे कि मेरा इतना नंबर क्यों कम आया, मैं इतना लिखा था। तो ऐसा मैटर नहीं करता है। अगर आपको जॉब लेना है तो आपको कंपटीशन की दुनिया में आके तैयारी करिए और दिखाइए दुनिया को कि मैं इस प्रकार तैयारी किया हूँ, मेरे पास इतना मेरिट है। मेरे साथ बहुत सारे स्टूडेंट मतलब अभी दोस्त हैं, तो उन उन लोग में से तो बहुत सारे बिजनेस में आ गया। किन्हीं को मैं प्रेशर दिया था कि चलो मैं कंपटीशन कर रहा हूँ, चलो साथ में पढ़ते हैं, तो उन लोग तो नकार दिया। तो उन लोग तो अभी गांव में ही है। और जो भी प्रयास करता है किसी चीज़ के लिए तो मिल जाता है। इतना कंफर्म है कि अगर किसी चीज़ के पीछे अगर पड़ जाते हैं, लग जाते हैं, तो आपको एक ना एक दिन ज़रूर मिलता है। आपको मंजिल मिलने में टाइम मिल लगेगा, लेकिन मंजिल एक दिन ज़रूर मिलेगा। अगर आपके दिल में, दिमाग में एक ही लग्न घुसा हुआ है, एक ही टारगेट घुसा हुआ है कि मुझे उस मंजिल तक पहुंचना है तो। तो मैंने यही सोचा था कि मेरे फैमिली में कोई सरकारी जॉब वाले हैं नहीं मेंबर तो मैंने सोचा है कि मैं ही पहला ही सदस्य बनता हूँ अपने घर का कि मैं सरकारी जॉब लेता हूँ। किसी प्रकार मैंने सोच लिया कि मैं जॉब लूँगा तो लूँगा, कि जितना पढ़ाई करना पड़े, जितना सेल्फ स्टडी करना पड़े, जितना रात जागना पड़े। तो मैंने इस प्रकार तैयारी किया और ट्वेल्थ के बाद मैं बात बता रहा हूँ, मैं सेल्फ स्टडी से ही गाँव पे बुक लिया और एक कोचिंग क्लास से ज्वाइन किया, गाँव में ही था। तो वहाँ सिर्फ मैथ के लिए, रीजनिंग के लिए ज़्यादा था, मैथ और रीजनिंग थोड़ा बहुत मेरा वीक था, तो वहाँ से मैं रिकवर कर लिया। ओकर बाद मैं खुद ही पढ़ने लगा घर पे ही। तो उसके बाद ग्रेजुएशन में नाम लिखाया, जहानाबाद एक डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ एसएस कॉलेज का नाम अगर नहीं जानते होंगे, जो बिहार के होंगे वो तो जानते होंगे, बट जो अदर स्टेट के होंगे उनको तो पता नहीं होगा। मैं वहाँ से ग्रेजुएशन कंप्लीट किया दो हज़ार अठारह उन्नीस में, उन्नीस में आया था रिजल्ट, तो वही फर्स्ट डिवीज़न से साइंस मेरा स्ट्रीम था, फिजिक्स ऑनर्स, तो वो भी अच्छा से मेरा कंप्लीट हो गया। जब कंप्लीट हुआ तो उस टाइम आरपीएफ का कांस्टेबल और एएसआई का वैकेंसी आया हुआ था, लेकिन रिजल्ट नहीं आया था। जो मेरा ग्रेजुएशन का एग्ज़ाम हुआ था, रिजल्ट नहीं आया था। तो इस वजह से मैं आरपीएफ एएसआई का फॉर्म नहीं फिलअप किया था। तो कांस्टेबल को फॉर्म फिलअप किया, फिर बिहार फॉरेस्ट का उसी टाइम आया था, नौ सौ कुछ की सत्रह सौ कुछ पोस्ट था, उसमें सेम साल में दो रिजल्ट कंफर्म हुआ, ज्वाइनिंग तक गया। बट मैं आरपीएफ में इस लिए आया क्योंकि मेरे एक गांव के जो सदस्य थे, दोस्त थे, कहिए भैया का मेरा दोस्त थे, तो उन्होंने आरपीएसएफ ज्वाइन किए थे, थोड़ा दूर गांव के थे। तो उनसे थोड़ा राय मैंने लिया था कि सर सर ही करके उस टाइम मैं उनको बोला था कि देखिए ना, मेरा आरपीएफ में सेलेक्ट हो गया हूँ और बिहार फॉरेस्ट गार्ड में, तो इन दोनों में से मैं कौन सा जॉब करूँ। तो उन्होंने सजेशन दिया कि देखिए सेंट्रल का जो जो जॉब होता है वो स्टेट से कहीं अच्छा ज़्यादा होता है। तो मैंने जो एक फॉरेस्ट गार्ड के जो वन विभाग में बहुत सारे मेरे गांव के अगल अगल बगल के थे, तो उन्होंने सजेशन दिया कि फॉरेस्ट गार्ड में तो बहुत सारे आपको जंगल झाड़ में जाना पड़ेगा, तो ये अच्छा नहीं है। तो उन्होंने भी सजेशन दिया कि आरपीएफ में ही जाओ, बेटर है, बढ़िया है। तो अंततः मैं आरपीएफ में आने के लिए बहुत मतलब उत्सुक हो गया कि मैं जाऊंगा तो RPF में ही जाऊंगा। तो उस टाइम जो क्लियर हुआ था दो एग्ज़ाम, तो मैंने सेल्फ स्टडी से ही क्लियर किया था। तो मेरा यहाँ तक आने का इतना सफ़र था। रोके तो बहुत प्रकार के आया, जैसे कि आपको अकेले कहीं एग्ज़ाम में अगर शुरुआत में जाते हैं देने तो उस टाइम लगता है कि कैसे मैं अकेले जाऊँ। तो मैं बहुत दूर दूर तक गया था अकेले ही, मतलब सिंगल ही। केरला गया था, एनटीपीसी का जो टेक्नीशियन का एग्ज़ाम था वो, तो केरला गया, तो उसके बाद इंदौर गया, टेक्नीशियन में नहीं हुआ। देखिए, आपको कहीं अगर जॉब लगता है तो समझिए वहाँ किस्मत आपको है, मेहनत के साथ साथ में किस्मत होना बहुत ज़रूरी है। अगर मेरा किस्मत रहता तो मैं बहुत पहले ही जॉब हासिल कर लेता। आज से आज मैं तीसरा साल हूँ जॉब के लिए और मैं पहले ही जॉब हासिल कर लेता बिहार पुलिस में। वो 2017 की बात है, जब मैं इंटर पास किया था तब भी की बात है। मैं पंद्रह में इंटर किया था, उसके बाद सोलह सत्रह में वैकेंसी एक आया था, तो उस टाइम मेरा मेरिट नहीं लगा था। तो जो भी भगवान देता है वो आपको अच्छे ही देता है। अगर आप ईमानदारी से तैयारी कर रहे हैं किसी चीज़ के लिए तो आपको एक न एक दिन ज़रूर मिलता है। तो इस प्रकार मैं RPF में आया हूँ। अगर और कुछ भी रह गया होगा तो मैं पार्ट टू भी लाऊंगा, जो मेरा जर्नी के ऊपर रहेगा, मैं उसमें भी और कुछ बताऊंगा। कौन कौन सा उस टाइम मैं बुक पढ़ा था, वो बहुत चटनी बना हुआ है बुक, जैसे कि आप लोग आम बोलचाल की भाषा में वो चटनी बोलते हैं, कहने का मतलब कि फटा फटा सा वो बुक है। मैं वो बुक दिखाऊंगा कभी, अगर टाइम मिलेगा तो वो घर पे जाऊंगा, तो अगर कहीं से मिल गया तो मैं दिखाऊंगा कि मैं एक ही बुक को मैं दस बार पढ़ा था। मतलब मैं जिस बुक को मैं पढ़ता था उसको छोड़ता नहीं था। हमको मेन टारगेट रहता था कि इस बुक से ही प्रश्न आएगा। इतना पता था कि अगर मैं इस बुक को कंप्लीट करूँगा तो यहाँ से फालतू ज़्यादा नहीं आएगा। तो मैं इतना पढ़ लिया था कि जो एग्ज़ाम में गया वास्तविक में वही मैं देखा। बहुत सारे आज के स्टूडेंट ऐसा होते हैं कि बहुत भारी भरकम बुक ले लेते हैं। जैसे कि देखिए मेरे पास कितना सारा बुक है, इतना तो आप लोग पढ़ नहीं सकते हैं, ठीक ना, इतना पढ़ नहीं सकते हैं, ठीक। और पीछे है ये बुक, आपको ये तो मैं मनसौखी बाद में मैं लिया कि ये चीज़ भी पढ़ लेते हैं ये ज्ञान के लिए। तो आपको तो ज्ञान लेना है नहीं है, आपको एग्ज़ाम पास करना है, तो आप मेन फोकस करिए, दो बुक पढ़िए, तीन बुक पढ़िए, जीके के लिए ज़्यादा से ज़्यादा तीन बुक पढ़िए, इससे ज़्यादा नहीं पढ़िए। मैंने दो बुक पढ़ा था, एक लूसेंट का, एक स्पीडी का। मैथ के लिए आर एस अग्रवाल पढ़ा था और रीजनिंग के लिए भी एक किरण पब्लिकेशन का आता है बुक, वो पढ़ा था। उसके अलावा एक सेट डेली मैं लगाता था। इतना से ज़्यादा मैं कभी नहीं किया और उसी बुक को मैंने रिवीजन करते रहा करते रहा। तो मैं आज आज के डेट में मानता हूँ कि थोड़ा कंपटीशन हाई हो गया है। वैसे भी तो आज से तीन साल पहले कितना कंपटीशन इजी था आपको ही पता है, इजी कभी नहीं रहा। टाइम के अनुसार सभी हार्ड ही हैं। तो अब इस चलते हार्ड हो गया है कि आपको मोबाइल पे बहुत सारे लोग पढ़ते आ रहे हैं, जैसे कि यूट्यूब पे, अनअकैडमी पे। तो ये सबसे कंपटीशन थोड़ा हाई हो गया है कि आप जहाँ भी रहिए पढ़ते रहिए। पहले का होता था कि आप रूम में ही बैठ के पढ़िए, अब का है कि चलते चलते भी पढ़िए, ट्रेन में पढ़िए, बस में पढ़िए, मतलब कहीं भी ऑल प्लेस पे। तो इस प्रकार थोड़ा बहुत मेंटलिटी लोगों में बढ़ा है, जागरूकता बढ़ा है कि सब पढ़ने से ही सारा चीज़ होता है। तो कंपटीशन इस वजह से हाई हुआ है। लेकिन जो बुक मैंने बताया हूँ उस बुक को पढ़ लेते हैं तो आपको लगता नहीं है मुझे कि जॉब नहीं होगा, मतलब आपको सौ परसेंट जॉब होगा। तो आई होप वीडियो अच्छा लगा होगा तो ज़रूर से ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ताकि मैं जो भी आपको इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो लाता हूँ आप तक पहुँच सके। और प्रॉपर मैं गाइड देने का ही कोशिश करता हूँ, चाहे आरपीएफ का हो चाहे बिहार पुलिस का हो, तो मैं प्रॉपर गाइड देने का कोशिश करता हूँ। और मैं कुछ दिन में मैथ का वीडियो भी अपलोड करूँगा, जीके का भी। अभी थोड़ा प्रॉब्लम है, इस वजह से मैं वीडियो नहीं अपलोड करता हूँ डेली। तो मेरे साथ बने रहिए, सब दिन आपको बेनिफिट ही होगा। अगर इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम का लिंक रहेगा, वहाँ पे जाइए, डायरेक्ट मैसेज करिए। कुछ भी अगर डाउट है तो मैं वहाँ से जवाब दूंगा। इंस्टाग्राम का लिंक नीचे रहेगा डिस्क्रिप्शन में। आई होप समझ में आ गया होगा सारा चीज़। अब चलते हैं, bye bye, thank you for watching video.